So hello guys, happy Tuesday आज की वीडियो में हम बात करेंगे क्या मेडम जी दुनिया जाहान को सारी बाते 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 रहती हो तुम हमारे बेटोड़ी सोली के छोरी ने बिल्कु सरमदर्द कर रखा हमारे तुम क्या ये वीडियो शीडियो बनाती रहते हो हमें थोड़े उपचार बता दो कुछ बता दो तो आपको दिक्कत क्या है क्या मेडम जी क्या बताएं बात तो ऐसी है कि घर जैसी है हमारी लड़ी की दिन बर सोती रहती है तो फोन चलाती रहती है एक हमारे पती हैं, दिन बर सुनते हैं, सुनते हैं, सुन के निया देता है, वो तो कुछ भी निया सुनके देता है यह तो बताओ कि इसके सोनक कैसे छुड़ा हूँ मैं जब से पहले यह बताओ कि आप अपने बच्चे के संग बिहेव कैसे गड़ते हैं और यह सफाई होवाई मैं ध्यान नहीं देती, लास्ट मैं क्या करती हूँ, मैं तो मार देती हूँ उसको, बताओ इससे जादे क्या कर सकूँ मैं, बताइए आच्छे आप, ओके ठीक है तो ऐसा बिलकुल नहीं करना है, और आपके लिए भी आप जैसा भी इस टुमलस देते हैं किसी भी हुमन को, वो वैसे भी बिहेवियर रिस्पॉंड करता है स्किनर के अकॉर्डिंग भी, लर्निंग बिहेवियर टेक्नीक सी यही थी उसने दो तरीके से अप्लाई किया, first reinforcement, second punishment reinforcement में उसने दो चीज़ ट्राइ करी, first, plus and negative same as goes to punishment, plus and negative इसमें क्या होता है, basically, operant voluntary behavior होता है, जो कोई भी individual participate करता है accidentally, वो behavior response वो ही देता है, जो उसके nature में adapt होता है तो कुछ techniques हैं, जो आप apply करते हैं, उसके बाद आप behavior changes देख सकते हैं जैसे कि माल लिजे, आपका बच्चा, या फिर Mrs. Ahuja, आपकी बेटी तो अगर वो cleaning नहीं कर दी है, ठीक है, और आपको एक desired behavior चाहिए तो आप क्या करते हैं, reinforcement technique apply करते हैं, उसे encourage करते हैं आप क्या करेंगे, positive reinforcement में आप उसे rewards देंगे, या फिर कुछ add-on करेंगे, माल लिजे, उसको बोलिए कि cleaning करो, तुम्हे कोई भी money दे सकते हैं, आप as an reward, या कोई भी reward या token दे सकते हैं, तो आपको कोई भी चीज add करनी है, इसी में, अगर आपको desired behavior चाहिए, तो आप negative reinforcement apply कर सकते हैं, negative reinforcement, जैसे कि आप माल लिजे, आप बार-बार हड़ थोड़ी तेर में जाके उसको बोलें, कि आपको नहीं ये काम करना है, nagging start करते हैं, तो वो जो बच्चा है, आपकी ये nagging को हटाने के लिए, उस process को करना है, start कर देगा, second है ये, उसके बाद होता है punishment, punishment में क्य behavior, जो भी आपको behavior चाहिए, उसके लिए आपको कोई चीज निकाल ली है, तो माल लिजे, उसे सुबे उठने की आदत नहीं है, लेट उठती है, तो इसमें क्या करना है आपको, कि माल लिजे, वो लेट उठ रही है, तेरको मैं फोन नहीं दूँगी, बिल्कुल फोन तेर स फास बन वाऊंगी, अफर तेरको सारी cleaning करनी पड़ेगी, जितना तो लेट उठेगी, तिरको उतनी cleaning करनी पड़ेगी, तो इस तरीके से हम punishment add गर तकते हैं, तो ये दो तरीके होते हैं, होफ़ोली, मिसिस अहुजा, आपको ये behavior समझाये होंगे, आपको टेक्निक समझाये ह आप ये टेक्निक से अपने बच्चे पर अपलाई की जो, और मुझे बताइए कि क्या results मिलते हैं, हान जी मैडम नी, तुम्हारी बात तो हमें समझागी, पहले तो अपने घर जाके पती को देखें, और देखें बैटी होगी जरूर, अपने कमरे में पूरा फैला के, फु कुछ, ठीक है, मत कर, जा रही हूं महीं, हही पड़ी रह, कुछ मत कर, तू जा, बस तरह डिजिटल बना, अजसे सब कुछ बन तरह खाना पिना बन, तो ही रह, कोई दिक्कत नहीं, मुझे, ठीक है, मैं कर देती हूँ So hopefully Mrs. Ahuja का experience तो अच्छा रहा होगा, main point क्या है, कि people born with blank state, उनको कोई behavior नहीं पता होता, with experience और our surrounding के वज़े से, वह एक behavior को या एक experience को adapt करते हैं, तो आप जैसे stimulus और जैसे behavior आप चाहते हैं, आपको stimulus देना होता है, वैसी वो respond करना शूर करते हैं, उस behavior को अचीव करते हैं, तो एक relationship है, in between your stimulus and response, यही है, Skinner ने यही apply किया था learning theory में, उसने reinforcement और punishment जैसे दो चीज़ों का apply किया, और उसने देखा कि अगर मैं reinforce करता हूं, encourage करता हूं, या पनिश करता हूं, डाउन करने की कोशिच करता हूं, तो हमें अलग behavior देखने को मिलता है, इसी तरीके से हम किसी क ओफुली आपको पसंद आई होगी, please apply करें और मुझे बताएं कि आपके experience कैसा रहा, so thank you, stay safe, stay healthy